हलो फैंश मैं हूं धर्मेंद और आप देख रहा है चैनल यूर एक्जाम गुली आप सभी का आपके अपनी चौल पर बहुत बहुत श्वागत है तो दोस्तों आज हम इस वीडियों बात करने वाले हैं आरपी अप एंसलरी और इसी किसा साथ दोस्तों हम बात करने वाले हैं बाट फिर भी लाश्ट में कुछ केंड़ेट ऐसे थे जुन्होंने एटे लगवाय था और बहुत टाइम से मैं उसके रिप्लाइ नहीं दे पाया हूं इनके आटे के रिप्लाइ आ गया है दोस्तों मैं बताने वाला हूं इसके साथ साथ सीब्या से एक्जाम से संबंदित केंड़ेट ने एटे लगाय था उनके रिप्लाइ भी आ गया है मैं आप पर बताने वाला हूं इससे पहले कि दोस्तों हम वीडियो में आगे बड़े आप चैनल पर ना है तो इसको सब्सक्राइब करें साइड में देख रहोगा क्या बैल आइकन उसको भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर एक वीडियो के नोट्फिकेशन आपको टाइम से मिले और हाजी फैंस एदी आती है वीडियो पसंद तो प्लीज इसको लाइक आभी कर दें तो चली दोस्तों ज्यादा टाइम न लेती हुए बढ़ते हैं वीडियो में आगे और जानते हैं हर एक डेट आपको दिखाता हूं आपका आटी आई बजरंग लाल रहगरजी का ओकी और बाकि आप यहाँ पर जो जो कैंड़ेट देख रहा हैं मोस्टली सभी के आई टाइक रिप्लाइ और लेडी मैं बता चुका हूं यदि आपने वीडियो नहीं देखा तो आप देख लेना आपको मिल जाएगा तो फैंस जैसे कि आप देख सकते हैं हाँ पर स्टेटेस म बता सकता हूं यहाँ पर इनका आ चुका है तो मैं आपको रिप्लाइ देखाने वाला हूं आप देख सकते हैं और यहाँ पर इनकी डिटिल्स दी गई है सारी कॉंटेक्ट्स ताकि आप लोग हाँ समझ सकें चलिए मैं बताता हूं इनका क्या है रिप्लाइ में आप यहाँ पर लेका है जिस पोस्ट आउफ है ना चलिए देखते हैं तो फैंस आप यहाँ पर देख सकते हैं अपनी आक्सी जैसे कि इनका टेकर रिप्लाइ आया है बजरंग लाल रेगर्दी और इन्होंने आपना लगा था जैसे कि आप देख सकते हैं 2220 को और यहाँ पर इ अप्लिकेशन और रिफ्रेंस दा रिक्वाइड इन्फॉर्मिशन दा फानेश है रंडर तो दोस्तों जैसे कि मोश्टली केंडिट ने हाँ पर फोर कॉस्टेंस रखे थे तो यहाँ पर बजरंग लाल ड्रेगर्दी ने भी यहाँ पर फोर कॉस्टेंस रखे थी फर्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं आस पर रिकार्ड यहाँ रो माक्स वास टॉंटी एट पॉंटी पॉंट शिटी सिक्स तो दोस्तों आपके जो रो माक्स हैं जितने आपने रिटेन एक्जाम में प्राप्त किये थे बो नमर है 28.66 इसके बाद नॉम्मलाइज माक्स कितने हैं 29.84 मतलब यह आपके एक्जाम में यहाँ पर जो नॉर्मलाइजेशन हुआ है अप्टर नॉर्मलाइजेशन आपका माक्स इंक्रीज हो गया है आप देख सकते हैं यहाँ पर 29.84 और आपका जो लास्ट फेज में टेस्ट लिया गया था उसमें आपको नमर मिले हैं कितनी 23. दिसम्लाव 5 ओकी आप सेकेंड थार्ड कोश्ट आपका क्या रहा आसपर रिकॉइड वर टोटल मार्क्स वाज लास देन फानल मेरेट लिष्ट कर टॉफ हैस्यों नेम इस नॉर्ट इंक्लूड इन फानल मेरेट लिष्ट इसलेक्ट पैनल तो दोस्तों सेकेंड कोश्ट ज आपको रीजन बताएगा है कि आपके जो मार्क्स है वो आपके फाइनल का टॉप से काम है इसी बज़ए से आपका सेलेक्ट नहीं हुआ चले यह तो आपका थर्ड कोशन अब लास्ट कोशन क्या है असपर रिकॉइड यूर्ट टोटल मार्क्स वाज 53.34 मतलब आपने यहा टोटल मार्क्स कितने हैं बताईए तो यहाँ पर आपकी टोटल मार्क्स बताएगा है 53.34 और यहाँ पर जो डिटेल्स वगरह दी गई है यह पढ़ने के काम की नहीं है तो दोस्तों चलिए तो हुआ आर्प एप एंसलरी का रिप्लाइ आप मैं बताने वाला हूं किश्का CBSC आपका जूनियर एंड सीनियर एंड से एक्जाम से संबंदित भाई ने यहाँ पर क्या RTI लगानी को बोला था लगाया है मैंने उनका और उनका रिप्लाइ आया है वो बताने वाला हूं चलिए बढ़ते हैं आगे और जैसे भी कोई आर्प एंसलरी का कैंड़ेट है उस लिए बढ़ते हैं आगे हां तो डियाफेंस आप देख सकते हैं हम आगे हैं अंगली स्लाइड मोर बात कर लेते हैं CBSC आपका जो जूनियर एंड सीनियर बेरियस पोस्ट के लिए एक्जाम हुआ था उससे संबंदित हैं पर काइंड इट ने आट एपलाई करवाय था दोस अपलाई कर दिया था आप लोगों को बता दिया था कि यहासा हुआ है माक्स वगरा लेकिन फैंस मेरे को भी बाद में पता चला के भी उसने एडिट किया है आप लोग के कमेंट आये थे इसलिए मैंने उस वीडियो को हट दिया था ओके तो आप लोग यहां पे देखिए जो की ओरिजिनली मैंने खुद लगाया है दोस्तों 100% गारंटी है यह उपर से यह आया है और आप देख सकते हैं यहां पर खुद यहां पर यह भाई देख रहा है सौनु कुमार तो यह खुद आप चेक कर सकते हैं यहां पर चुकी आपको बता दूं रेजिस्टेशन नम तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं जैसे कि मैंने यहां पर आटियाए के रिप्लाइ ओपन कर लिया है आप यहां पर देखिए केंद्री मार्दमिक सिक्षा बोर्ड जैसे कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों केंद्री मार्दमिक सिक्षा बोर्ड यहां पर जी आप लगाए था जैसे कि मैंने लगाए था आप यहां पर सब्जक्ट देख सकते हैं रिक्वेस्ट फॉर्वाइडिंग यहां पर इंफॉर्मिशन अंडर आट एक 2005 रिगाइडिंग आपके जो आपका राइट टु इंफॉर्मिशन एक 2005 है इसके तहत इसी सम्मान देते हैं आपर 2005 इंफॉर्मिशन देरफोर आस पर अविलबल रिक्वाइड इस गिवन हेर अंडर तो दोस्तों आप देख सकते हैं जैसे कि रिकॉर्ड में बताया गया है वैसी इंफॉर्मिशन यहां पर प्रवाइड की गई है आप क्या बोला है आप देखिए इंफॉर्मिशन सूट आ आप की हैं जैसे कि रिजल्ट नहीं आया वाट फिर भी ऐसा आटियाइए में इन्होंने बोला था चुकि एक आटियाइए में ने बताया था जो मेरे कैंडिट द्वारा प्रवाइड की गए थी अब वहाला कि उसने आटिया को एडिट करके प्रवाइड कराया मैं रिजन मतलब की टाइपिंग कब होगी तो इन सभी चीजों का रिपला आखिरकार क्या मिला है भाई किसको भाई सौनू किमार जी को तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं रिपला में दिए गया है माक्ष डेकलिरेशन यहां पर बोला है एंड इसकल टेस्ट डेट प्रोसेज इस्टिल अंडर प्रोसेज हावर दा एप्लेकेंट इस रिक्वेस्टेट आप बोला है तो बिजिट सी बीसी ऑफसल वेपसाइट रेगुलरली फॉर लाइट इन फॉर्मिशन तो दोस्तों यहां पर बोला गया है कि इसका सेटूल जल्दी आभी तया नहीं किय गया है मतलब कि आपको जो इसके टेस्ट कब होगा और आपके मांक्ष डिक्लेयर कब होंगे एंड इसके साथ साथ बोला गया है कि एदि आप और भी अपडेट चाहते हैं आने वाले शमय में तो आपको रेगुलरली आपकी जो आपसल साइट दी गई है सी बेसी की आपसल टेस्ट कब होगा कि समय से डूल आपका रखजाएगा और यहां पर बोला है कि आखिरकार नॉर्मलाज़ेशन होगा की नहीं तो दोस्तों नॉर्मलाज़ेशन ये से एकजाम में होगा जैसी कि आप आप यहां पर देख सकते हैं नॉ्मलाज़ेशन फार्मूला इज अवे भी दिया है cbse.nse.in तो दोस्तों यह है बिलकुल 100% सही true information जो कि मैंने आट यह लगाया था और reply में आया है आप बहुत भाई ने मेरे साथ fraud कर दिया उसका तो मेरे को पता नहीं इसके लिए sorry चलिए फैंस लेते हैं आपसे बिदा वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइ दे दिये तो बिलकुल वीडियो के description box में लिंक दी गई है आप उस पर विजिट करके अपनी सारी सारी information शमिट करने पैमेंट करने के बाद एदि आपका पूरा पूरा address हमारे पास आ जाता है तो आपका RTI 100% लग जाएगा और ऐसे एक से दो कैंडिट देखे गए थी कौन CBSC वाले जिन्होंने RTI के लिए पैमेंट कर दिया था बट उनका दोस्तों information उनसे समिट करते नहीं आया इसी बज़े से उनकी जानकारी हमारे पास नहीं आई है और उनका RTI फिलफ नहीं हुआ था मैंने उनको call भी किया उनने call receive नहीं किया मैंने उनको उनकी email ID पर information शमिट करने के लिए link provide कराया बट उन्होंने अपनी information provide नहीं कराई तो इसमें मेरी कोई गल्दी नहीं है उनका RTI फिल नहीं हुआ इन भाई का RTI फिल इसली हुआ इनकी information हमारे पास प्राप्त हो गई थी तो दोस्तों आपके मन में अभी कोई doubt से तो बिलकुल बेज़े जाक करना मैं उसका reply जरूर दूँगा तब तक लिए fans लेते हैं आपसे विदा take care अपना ख्याल रखना ओके जै हिन जै भारत